डिसीज़न हमेशा एक ही रहेगा। शायद आज आपकी आँखों में भी आँसू आ जाए। सो फ्रेंड्स Kamini जी का जो जेठानी जी हैं, उनका भी अभी कुछ देर पहले ही वीडियो आया है। हालाँकि मैं उनसे पहले वीडियो डाल चुकी थी जो देवरानी जी का आया था। तो चलिए उनकी वीडियो की बात करेंगे। और आज एक इनकी वीडियो में लास्ट के टाइम पे एक मोमेंट, एक इमोशनल मोमेंट आया जब वो अपने बच्चे से बात कर रही थी। तो काफ़ी उस सीन से इमोशनल था और कहीं ना कहीं आप लोगों की आँखों में भी वो सीन देख के आँसू आ गए होंगे, राइट? क्योंकि मैंने भी जब वो वीडियो देखा था मेरे लिए भी इमोशनल था वो सीन। और कहीं ना कहीं क्या स्थिति है इनकी जो इन्होंने टाइटल में डाला है कि कैसी हूँ मैं ससुराल में, तो काफ़ी लोग समझ चुके हैं और काफ़ी लोग, आप लोग भी बताइएगा कौन कौन उस सीन को देख के स्पेशली इमोशनल हुआ। चलिए बात कर लेते हैं। और आप लोग कैसे हैं, welcome है आप लोगों का सबका मेरे चैनल पे। और जो लोग भी नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो एक पॉजिटिव वीडियो के तरह ही आई, जैसे वहाँ पे अच्छा मैंने लास्ट वीडियो जो देवरानी जी का आया था उसमें काफ़ी लोग उनको ये भी बोल रहे हैं कमेंट सेक्शन में, जहाँ पे उन्होंने क्लियर की है कुछ चीज़ें कि हमारे घर में नहीं हो, मतलब हमारे घर में पूजा भी हो रही है नवरात्रों की, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। वो मामा, जो मामा ससुर हैं उनके घर पे, मामा मामी जी हैं, उनको फॉलो करनी पड़ेंगी क्योंकि बेटी के घर पे नहीं होता है, जैसे इनकी सासू माँ के घर पे। तो वो सब क्लियर किया था इन्होंने, पूजा भी होगी। बाकी आज Kamini जी ने भी वही सारी चीज़ों को अपनी वीडियो में भी क्लियर किया जो लोग क्वेश्चंस पूछ रहे थे। तो उन्होंने काफ़ी चीज़ें ये भी बोली कि आ, आ, मतलब पहले तो ऐसा होता था कि उतने दिन नहाते नहीं हैं, ऐसा कुछ था कि नए कपड़े नहीं पहनते हैं और बिना हल्दी के जो सब्जी और दाल वगैरह बनती है, ये सब चीज़ें उन्होंने भी बोली। बाकी लड़की, ये जो सासू माँ है, आ, आ, एक तरह से आज सासू माँ का नाम नहीं लिया, ठीक है, लेकिन हाँ पापा जी पापा जी ज़रूर बोला जा रहा था। तो कहीं ना कहीं देखने से, इनके इमोशन से, शब्दों से ऐसा लगा कि वाकई जो इनकी सासू माँ से इनकी बात नहीं हो रही है, जिसका दुख दिख भी रहा था। और जब ये अपने बेटे से बात कर रही थी उस टाइम इनकी आंखों में आंसू थे। तो काफ़ी अकेलापन है इनके घर में और देख के अच्छा नहीं लगा। बहुत इमोशनल सीन था जब उनका बेटा भी ये कह रहा था कि यहाँ पे क्यों बैठी हूँ मम्मी, यहाँ पे तो कोई भी नहीं बैठा है, तो वो रोने लगी थी। इनफैक्ट अगर आप लोगों ने वो सीन नोटिस किया हो तो। चलिए बात कर लेते हैं। लेकिन हाँ, उधर जैसे उन्होंने जो निकी है उन्होंने क्लियर किए हैं ये सब चीज़ें, आज इनकी वीडियो में भी उन्होंने क्लियर किया है। उधर निक्की को कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जिस हॉस्पिटल में I think cloud nine में गई हैं वहाँ पे आ, लोग ये भी आ, बोल रहे हैं कि वहाँ सिर्फ आ, मतलब ये प्रेग्नेंट है, प्रेगनेंसी मेटर्निटी होम है वो, तो ये कहीं प्रेग्नेंट तो नहीं है इसलिए। तो मुझे लगता है कि जब कुछ ऐसी चीज़ें होंगी तो वो शायद खुद ही अपनी वीडियो में आके बोलेंगी। लेकिन यस, काफ़ी लोग हैं जो इस तरह के कमेंट्स उनके कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं। और Kamini जी का आज वीडियो पॉजिटिव लगा। इनफैक्ट जब ये पूजा पाठ कर रही थी आ, उस सीन में इनके ससुर जी भी दिखे हैं और काफ़ी लोग ये कह रहे हैं कि आपके ससुर आपकी वीडियो में आ रहे हैं, उनकी हमेशा सेवा करना। वैसे मुझे लगता है कि उस टाइम ये भी पूजा कर रही थी, इन्होंने कैमरा रखा हुआ था, लेकिन वो एक कहता है ना, एक फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, मतलब कोई आपकी वीडियो में आ गया तो उस टाइम वो वहाँ पे आए थे, वो भी पूजा कर रहे थे। बाकी थोड़ा इमोशनल दिखी है अपने कपड़े वगैरह जो कोलेबोरेशंस के हैं, जो काफ़ी टाइम से नहीं हुए थे, वो सब निकाल रही थी, दिखा रही थी। और एक टाइम पे जब इनके घर में जो रवीना है, वो आई थी, आज बच्ची से भी बात करते हुए देखिए जो धनवी है, वो भी आई थी, वो बाय बाय मम्मी कर रही थी तो एक पल से उन्होंने बाय बाय किया। देखिए बच्चे हैं, उनको नहीं पता कि घर में क्या हुआ है, लड़ाई झगड़ा हुआ है ना? तो इनके साथ उस धनवी का बॉन्ड भी बहुत अच्छा दिखता है और भाई बहन का बॉन्ड तो अच्छा है ही, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला। अच्छा इन सब चीज़ों के बाद काफ़ी लोग इनके जो उस दिन मैंने जैसे बोला था आँखों से आ, बहुत ज़्यादा ये रोई हैं जिस वजह से कह रही थी कि एक बार बार अगर कंटिन्यूसली रो तो थोड़ा वो आँखें शायद इस वजह से स्वेल हो गई थी वही सब बताते हुए दिख रही थी। माइक आज इन्होंने यूज़ किया है लेकिन फिर भी मुझे इनकी वॉइस थोड़ी सी आज या फिर ये कहो कि स्टार्टिंग है तो हो सकता है थोड़ा मुझे तो प्रॉब्लम लगी है इनकी आवाज़ में थोड़ी धीरे ही आ रही थी। फिर इन्होंने डिसीज़न के लिए भी बोला है कि जो मेरा डिसीज़न है मेरा वो ही रहेगा। अभी जो परिस्थितियाँ हैं वो अनुकूल अनुकूल नहीं है, ठीक है, लेकिन मेरा डिसीज़न वो ही रहेगा। तो इसका मतलब अभी फ़िलहाल क्योंकि ये सब चीज़ें हैं तो ये कुछ नहीं बोल रही है, लेकिन इनकी बातों से लगा कि काफ़ी कुछ चल रहा है, इनके मन में बहुत सारे सवाल हैं, ठीक है, जिनका आ, सही समय आने पे ये बाहर आएँगी चीज़ें। और काफ़ी लोग आज इनके कमेंट सेक्शन में ये लिख रहे हैं कि इनके मन में बहुत कुछ है, दिख रहा है इनके फेस में, इनके साथ कैसा वहाँ पे व्यवहार है लोगों का वो भी दिख रहा है, काफ़ी लोग समझ रहे हैं। इनफैक्ट काफ़ी लोग आज इनके साथ इमोशनल भी हुए हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट्स पढ़ सकते हैं। तो आ, बच्चे के साथ थोड़ा अच्छा फील कर रही थी, लेकिन एक पॉइंट पे मुझे ऐसा लगा कि वो सही में रो जाएँगी। जब आदमी अकेला होता है, मुझे लगता है ये सही में अकेलापन है इनकी लाइफ में, मतलब दिख रहा है इस टाइम। बाकी पूजा पाठ किया इन्होंने और नीचे खाना भी बना रही थी किचन में। अच्छा, किचन से याद आया, काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि क्या आप लोग अलग अलग खाना बनाते हो, ऐसा क्वेश्चन भी आया है इनके कमेंट सेक्शन में। अब मैं थोड़े कमेंट्स पढ़ती हूँ, जैसे कि आपको पता ही है पॉजिटिव वीडियो हो चाहे कुछ भी हो, लेकिन हेट कमेंट्स आते ही हैं। अच्छा, कुछ लोगों ने लिखा है कि ओवर एक्टिंग में अपने बच्चे को भी जोड़ ले और इसका रोना तो एक्टिंग सुपर है, सीरियल में रोल मिल जाएगा। तो जो मम्मी के इमोशंस हैं उसका भी लोग मजाक उड़ा रहे हैं, नीचे कमेंट आया है। और वॉइस कम आ रही है, वॉइस से रिलेटेड काफ़ी कमेंट्स हैं। <clears throat> बाकी यस, जैसे इन्होंने बोला कि हमारे मेरे जो ससुर जी हैं, चाय उनको बहुत पसंद है, तो कई बार जैसे उनको देती हूँ उसके बाद कोई आ भी जाता है तो उनके लिए भी मैं चाय बनाती हूँ। तो चाय से मुझे याद आया, आज काफ़ी कमेंट्स फिर से चाय के आए कि आपकी तो सासू माँ ने कहा था कि आपने चाय नहीं दी है, है ना, आप तो बिल्कुल एक कप भी चाय नहीं देती हो अपने ससुर को। <clears throat> कुछ लोग लिख रहे हैं देवरानी जेठानी दोनों नौटंकी है, पहले एक ब्लॉग डालती है फिर तभी दूसरा सेम बातों पे ब्लॉग डालती है, क्या ड्रामा है। तो दोनों ने क्योंकि एक चीज़ की क्लैरिफाई क्लैरिफिकेशन दी है कि हमारे यहाँ वो सूतक नहीं लगा है, मामा जी मामी जी हैं वो लोग फॉलो करेंगे और वो लोग सब गांव जा चुके हैं, हमारे यहाँ से भी जाएंगे, इन्होंने बोला है Kamini जी ने, तो हम लोग का तो नहीं है लेकिन जाएंगे। लेकिन आज इनके शब्द आ, मैंने ये चीज़ नोट करी कि ये जो सासू माँ है उनका नाम नहीं ले रही थी अपनी वीडियो में।
बाकी और भी कमेंट्स आए हैं, एक एक ने लिखा है, बहुत कुछ भरा पड़ा है इनके अंदर। <clears throat> आपने कहा था आपको ये किचन कभी अपना लगा ही नहीं, फिर उसी किचन में कैसे खाना बनाते हो आप? तो ऐसे इस तरह के कमेंट्स फिर से आ रहे हैं। काफ़ी लोग ये भी कह रहे हैं कि आपको अलग किचन ऊपर बना लेना चाहिए, इस किचन में आप कैसे काम कर रहे हो। तो मुझे लगता है कि इस टाइम पे ये सब चीज़ें, क्योंकि ये भी बहुत अभी इस टाइम टेंस, टेंशन में है आ, परेशान है, ठीक है। इनके घर में इस टाइम जो माहौल है, उधर जो निक्की है उन्होंने भी बोला कि मुझे कोई Controversy नहीं चाहिए, कुछ नहीं, मैं इन सब चीज़ों पे बात करना चाहती इस टाइम। <clears throat> काफ़ी लोग कह रहे हैं you are pure soul, सब लोग अपने हिसाब से बता रहे हैं इन्हें। <clears throat> भगवान उन लोगों को सज़ा ज़रूर दे जिन्होंने आपका दिल दुखाया है। अच्छा, बच्चे वाले सीन को कुछ लोगों ने ये बोल दिया कि ये तो देखो इसने एक्टिंग करी है, बच्चे को भी इस चीज़ में इन्वॉल्व कर लिया। <clears throat> माइक लेने से आपको कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। <clears throat> बाकी सूतक के बारे में ही सब लोग बोल रहे हैं कि सूतक लगते हैं नहीं लगते हैं, सबके अपने अपने जो रिचुअल्स होते हैं सब आपको बता रहे हैं। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि दीदी आपका इतना पॉजिटिव ब्लॉग रहता है कि लगता है देखते रहो, आपकी वॉइस, आपकी व्लॉग वॉइस बहुत धीरे आ रही है। एक चीज़ पूछना था दी कि सब आपके, एक कमेंट आया है कि आ, एक चीज़ पूछना था दी कि सब आपके साथ घर में अच्छे से हैं, क्योंकि आपका फेस देख के लग रहा है कि अभी भी आप बहुत कुछ फेस कर रहे हो। तो इसमें इन्होंने लिखा है टाइम ठीक नहीं है बस, और कोई बात नहीं है। तो इसका मतलब यही है कि वाकई इन, इनके कमेंट से और जिस तरह से ये बहुत इमोशनल हुई, ठीक है, जिस तरह कह रही थी कि जो इनका बेटा है वो कह रहा था कि यहाँ क्यों बैठी हो, यहाँ पे तो कोई भी नहीं है, तो अकेलापन है, कोई बात नहीं कर रहा है, तो बिल्कुल इन सब चीज़ों से और क्लियर हो गया है। आप अपने बच्चे को जान से ज़्यादा प्यार करती हो, उस दिन सुमित कसम रख पा रहा था, धनुआ की कसम रखो, और आपके सांसों में बैठे मुस्कुरा रही थी पीछे आपकी सासू माँ। इस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं। आप भी अब अभी आप सोचिए आपके ससुर कितने अच्छे हैं, उन्होंने होने पर आप लोगों के साथ अच्छे से रह रहे हैं, इतना कुछ होने के साथ आपके साथ अच्छे से रह रहे हैं।
तो सब अपने अपने बता रहे हैं, बाकी आपके फेस पर दिख रहा है कि आप ठीक नहीं हो, सिर्फ आप अपने बच्चे की वजह से नॉर्मल हैं, बट आपके अंदर बहुत सहन शक्ति है। You deserve success and happiness, क्योंकि I understand कितना बुरा लगता है जब भीड़ में भी आप अकेले हो। इनफैक्ट इनका वीडियो आज काफ़ी लेट आया, तो मैंने भी जैसे पहले वीडियो डाला तो उसमें इनके इंस्टाग्राम स्टेटस पे ये सहनशीलता से रिलेटेड है कि ये सब चीज़ें उन्होंने डाली हुई, नार्सिस्टिक इंसान पे, औरत पे बात करी है इन्होंने। और पूरे वीडियो में मतलब थोड़ी दुखी दिखी है, इवन दुखी नहीं, बहुत ज़्यादा दुखी दिखी है। तो फ्रेंड्स ये है इनका आज का वीडियो। और पापा जी के लिए बहुत सारे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं जो इनके ससुर जी हैं, और चाय के लिए बार बार आ रहे हैं। काफ़ी लोग ये कह रहे हैं बी स्ट्रांग, बस आप सही हो, हर घर की यही कहानी है, स्माइल वक्त के साथ सब सही हो जाता है। काफ़ी इनको मतलब मोटिवेट कर रहे हैं लोग। इनका वीडियो आज थोड़ा लेट भी आया है। और Kamini जी ने बिल्कुल सही कहा, लोग बोल रहे हैं Kamini सब कुछ भूल जाओ, लेकिन यार कहना बहुत आसान है, जिसके साथ होता है वही जानता है। Kamini जी के साथ बहुत गलत हुआ है, तभी उनके लिए भूल पाना इम्पॉसिबल है। Kamini जी एकदम सही है। खैर अभी टाइम, जैसे इन्होंने बोला कि अभी वक्त नहीं है इन सब चीज़ों का, थोड़ा टाइम लिया जा रहा है। कहीं कहीं ना कहीं जो चीज़ें हुई हैं उसकी वजह से, अभी Controversy की वजह से, और जो घर में डेथ हुई है इनके यहाँ नानी जी की, उस वजह से सब अपने मतलब कोशिश कर रहे हैं कि वीडियोस में बिल्कुल पॉजिटिव पॉजिटिव चीज़ें ही लाएं। बाकी कुछ हेट कमेंट्स हैं जो उधर भी आ रहे हैं इधर भी आ रहे हैं, तो मैं तो यही कहूँगी कि आप कुछ टाइम के लिए जब लगता है आपको ज़्यादा ही कमेंट्स ऐसे आ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन ऑफ कर लीजिए, ये मैं दोनों को ही कहूँगी। और इस टाइम अच्छे वीडियोस लाइए और माता रानी आपके घर में सुख शांति करे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye and take care.